ये उनतालीस पे इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे फोल्ड करके। ये हो गया हमारा दूसरा हिस्सा। तो इस तरीके से हम नापेंगे, ऊपर का छोड़ेंगे इस तरीके से हाफ इंच और इस तरीके से हम नापेंगे। इस तरीके से सीधा सीधा दोनों अंदर करके इस तरीके से डिज़ाइनिंग को मिलाना है। हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि ये जो पैकेट वाले प्रिंटेड सूट होते हैं इसकी कटिंग कैसे करें, मतलब कि किस तरीके से आएगा, स्लीव कहाँ से निकलेंगी, तो वो सब बताऊंगी। ये हमारे जो सूट की ना लाइनिंग है, तो इसमें हम लाइनिंग डालेंगे कुर्ते में। तो ये देखिए, और ये जो प्लेन कपड़ा है ये है सलवार, तो इसको मैं अलग रख लेती हूँ। सलवार, पैंट, प्लाजो कुछ भी आप बना सकते हो। मैंने सलवार की, पैंट की, प्लाजो की हर चीज़ की वीडियो बनाई हुई है वैसे, पर आज जो है मैं आपको सिर्फ कुर्ता बताऊंगी कि किस तरीके से इसका प्रिंट है। तो ये देख लीजिए, सबसे पहले ये ना दो पीस होते हैं, मतलब आगे का और पीछे का, और यहाँ से ऊपर से ना इस तरीके से सिलाई लगा के इसको जॉइंट रखते हैं। ये वाला जो फ्लावर है ना ये नीचे आएगा फ्रंट में, और ऐसा ही फ्लावर बैक में भी आएगा नीचे। तो वो फ्लावर देखो कैसे है, ऊपर दिया हुआ है। तो हमने क्या करना पड़ेगा, ये जो सिलाई है ना बीच की, इसको निकाल के इसको इसके बराबर बिछाना पड़ेगा, मतलब इसको पलट के बिछाना पड़ेगा। ये अभी उल्टा है, मतलब एक फ्लावर हमारा नीचे है जो कि नीचे ही आना है, और एक इस तरीके से पीछे ऊपर दिया हुआ है। तो इसको हम सिलाई खोलेंगे और इसके बराबर करेंगे। और यहाँ पे यहाँ पे जो फ्लावर दिया हुआ है ना, ये दिया हुआ है स्लीव के लिए। ये देखिए यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, जो कि हम इस तरीके से इसको सिंपल फोल्ड करेंगे और यहाँ से जो है हमारी स्लीव निकलेगी। तो सबसे पहले हमारा जो काम है इसको हम खोल लेते हैं। तो ये देखिए, ये दो पीस मैंने अलग कर लिए। उल्टा सीधा देख ले, ये हमारा सीधा है अंदर वाला, और ये हमारा, मैंने जो आपको ये फ्रंट का पीस दिखाया था ना, ये वो है। इसको इस तरीके से करूँगी और ये बैक का जो पीस है इसको ऐसे कर लेंगे हम नीचे की तरफ, ताकि ये फ्लावर जो है हमारा नीचे आ जाए। तो फ्रेंड जब मैंने इसको नीचे किया ना, जो हमारा पीछे वाला हिस्सा था, तो एक स्लीव तो यहाँ पर आ गया डिज़ाइन एक स्लीव का, और जो दूसरा स्लीव का हिस्सा था ना वो यहाँ पर आ गया, आप देख सकते हैं। तो मैं क्या करूँगी, जितना हमने kurti के लिए चाहिए ना उतना मैं यहाँ से निकालेंगे। उससे पहले क्या करेंगे कि हम ना अपनी लाइनिंग पर जो है वो कटिंग करेंगे, फिर जो अपना मेन फैब्रिक है उस पर लाइनिंग के कपड़े को रख के उसकी कटिंग करेंगे। तो अभी मैं इसको साइड में रख देती हूँ kurti को, और लाइनिंग पे हम कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स जो लाइनिंग का कपड़ा है वो है हमारा दो मीटर, ये हमारी लंबाई है, तो मैंने लंबाई में फोल्ड करके इसको बिछाया हुआ है। ये वाली हमारी चौड़ाई है, ये दो मीटर है, क्योंकि जो हमारी लेंथ है ना कुर्ते की वो बन के हमारा 42 तैयार होगी, तो कमी है इसलिए दो मीटर चल जाएगा। अगर लॉन्ग kurti आपको बनानी है तो लाइनिंग का भी आपको लॉन्ग लेना पड़ेगा, मतलब सवा दो मीटर में आराम से हो जाएगा। सबसे पहले जो नीचे एक मैं निशान लगा लूँगी, जो भी टेढ़ा मेढ़ा है उसको सीधा कर लेंगे।
लाइनिंग की हमेशा ना kurti से दो तीन इंच लेंथ कम ही होती है, तो इसकी लेंथ सैंतीस इंच आ रही है। तो ये हमारा जब नीचे से हम फोल्ड करेंगे तो छत्तीस इंच रह जाएगा, तो ठीक है, चल जाएगा ये इतना। सबसे पहले हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। यहाँ पे शोल्डर है पंद्रह, जिसका लेना है हमने यहाँ पर आधा साढ़े सात। आधा भी इसलिए ले रही हूँ क्योंकि जो इसका बैक नेक है ना, मतलब पीछे का नेक, वो कम है, तो इसमें हमने जितना शोल्डर है उतना ही लेना है। अगर डीप नेक होता, आगे का और पीछे का दोनों नेक बड़े होते, तो मैं इसका जो शोल्डर है ना वो कम कर देती, कम से कम डेढ़ इंच। तो अभी मैं पूरा ले रही हूँ क्यों, क्योंकि जो इसका पीछे का नेक है वो छोटा है। तो साढ़े सात पे एक निशान लगाएंगे, हाफ इंच डाउन करेंगे। अब यहाँ से आर्म होल का निशान लगाएंगे, आर्म होल की लंबाई का साढ़े छः आप लगा लें, बिल्कुल सही रहेगा। फिर हमारी कमर का निशान लगेगा साढ़े चौदह इंच पर। हिप का हमारा निशान लगेगा साढ़े इक्कीस इंच पर। इन निशानों को हम कर लेंगे सीधा। यहाँ पे एक निशान हम लगाएंगे साढ़े सात पर, जितना हमारा नॉर्मल शोल्डर था उतना ही निशान लगाएंगे, एक निशान, और एक निशान इससे अंदर लगाएंगे। ये इस पे हमारा बैक की गोलाई होगी, मतलब पीछे के आर्म होल की गोलाई होगी, और इस वाले निशान पे हमारे आगे आर्म होल की गोलाई होगी। इस तरीके से मिलाएंगे निशानों को। तो अब हम गोलाई के निशान जो हम लेते हैं, चेस्ट का, वेस्ट का और हिप का, उसके भी निशान लगा लेते हैं। ये हमारे लंबाई के निशान थे। तो यहाँ पे हमारी जो चेस्ट है ना वो है थर्टी नाइन, मतलब उनतालीस इंच, उसका हमने चौथा हिस्सा लेना है। तो इस तरीके से आप ले सकते हैं। ये उनतालीस पे इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे फोल्ड करके। ये हो गया हमारा दूसरा हिस्सा। दूसरा हिस्सा हमारा कितना है, साढ़े उन्नीस। तो अभी इसको इस तरीके से ऊपर से करेंगे तो हमारा चौथा हिस्सा भी निकल आएगा। तो ये देखिए पौने दस इंच हमारा चौथा हिस्सा निकला है। हाफ इंच हम अपनी तरफ से भी ऐड करेंगे तो सवा दस इंच पे एक निशान लगाएंगे यहाँ पर। कमर हमारा चौंतीस है, चौंतीस का चौथा कितना होगा, साढ़े आठ इंच। इसमें भी हम अपनी तरफ से हाफ इंच ऐड करेंगे, लूजिंग का होता है फ्रेंड्स ये, तो नौ इंच हो जाएगा। तो यहाँ पे कमर पे हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे। हिप है हमारा चालीस, चालीस का सीधा चौथा करेंगे तो दस इंच होता है, इसमें भी हाफ इंच की लूजिंग देंगे तो हो जाएगा साढ़े दस इंच। अब यहाँ पे सवा इंच का मैं मार्जिन लूँगी यहाँ पे फोल्डिंग के लिए, क्योंकि अगर सवा इंच से ज़्यादा हो जाता है तो फोल्ड में दिक्कत होती है, मतलब सही से फोल्ड नहीं होते, तो सवा एक इंच यहाँ पे बिल्कुल सही रहता है। यहाँ पे मार्जिन डेढ़ डेढ़ इंच ले लें आप।
यहाँ पे हमारा टोटल बारह इंच आ रहा है। इसे हमने थोड़ा सा ए लाइन में करना है तो नीचे हम ले लेंगे तेरह इंच। हल्का सा करना है इसको, चौड़ाई नीचे बढ़ा देनी है। यहाँ पे हम गोलाई देंगे, बैक की गोलाई हो गई, ये हमारे फ्रंट की गोलाई हो गई। तो फ्रेंड्स इसका जो हमने आर्म होल इसका लिया था ना बॉडी मेज़रमेंट पे, वो पूरा राउंड में आ रहा था सत्रह इंच। तो सत्रह का आधा यहाँ पे ना साढ़े आठ इंच होना चाहिए। तो इस तरीके से हम नापेंगे, ऊपर का छोड़ेंगे इस तरीके से हाफ इंच और इस तरीके से हम नापेंगे। तो ये देखिए पूरा साढ़े आठ इंच ही हो रहा है। तो चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए मैंने कटिंग कर ली है। ये जो फ्रंट का आर्म होल है ना, ये अभी नहीं कटिंग करना है। ये जब हम जैसे मतलब जॉइंट कर लेंगे अपने मेन फैब्रिक पे, उसके बाद ये कटिंग करना है। तो अब मैं मेन फैब्रिक को बिछा लूँगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ये जो फ्लावर है ना बीचों बीच आना चाहिए kurti में, तो इस तरीके से करेंगे हम इसको। पहले सिंगल का मतलब सिंगल कपड़े का निकाल रही हूँ, फिर जो दूसरा पीस है उसका निकालेंगे हम। तो फ्रेंड्स जो प्रिंट आते हैं ना उनको देखना पड़ता है इसमें, क्योंकि कई बार क्या होता है ना टेढ़े प्रिंट दे देते हैं। जैसे इसमें भी है थोड़ा सा टेढ़ापन जा रहा है, पर हमको देख के करना पड़ेगा इसको अच्छे से। हमें जो पूरी kurti की लेंथ रखनी है ना, बन के तो तैयार हमारी 42 आएगा, मतलब बयालीस इंच, पर यहाँ पे 44 हमने रखना पड़ेगा क्योंकि दो इंच फोल्डिंग में नीचे भी जाएगा। तो इस तरीके से मैं ले लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने बिछा लिया है, यहाँ पे निशान लगा लिया था मैंने, और यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने कटिंग कर ली है, एक पीस हमारा निकल चुका है, दूसरा पीस भी इसी तरीके से बिछा के निकालेंगे। चलिए वो भी निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कट हो चुके हैं हमारे बैक और फ्रंट दोनों के, ये अस्तर हो गया और ये दोनों बैक और फ्रंट हो गए। तो फ्रेंड्स अब स्लीव दिखाती हूँ मैं आपको किस तरीके से आप कटिंग कर सकते हो। तो ये देखिए ये हमारी स्लीव का फैब्रिक है, एक ये है और दूसरा है ये। तो इसको ना पूरा आपको डिज़ाइनिंग को मिला के रखना है। ये देखिए इस तरीके से सीधा सीधा दोनों अंदर करके इस तरीके से डिज़ाइनिंग को मिलाना है और ये हमारा सेंटर होगा। तो इस तरीके से कर लेंगे स्लीव को। तो इस तरीके से करके तो यहाँ से हमारी लंबाई आएगी स्लीव की। तो नीचे से हमने दो इंच छोड़ना है जो कि फोल्ड में होगा, फोल्डिंग में जाएगा। अब यहाँ से हमने लेंथ लेनी है, तो नाइन इंच हमारी बनके तैयार होगी। हाफ इंच ऊपर और ले लेते हैं जो कि हमारा जब जॉइंट करेंगे तो उसमें लगेगा। तो साढ़े नौ यहाँ से मैं निशान लगा लूँगी। इसको भी सीधा करेंगे।
अब इस तरीके से ना साढ़े तीन पर एक निशान और लगाएंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसको भी हम सीधा करेंगे। तो फ्रेंड्स कभी भी आप स्लीव के लिए कपड़ा बिछाते हो ना, फोर फोल्ड में ना उसकी ये वाली जो चौड़ाई होती है, यहाँ से तो फोल्ड होता है, पर ये वाली जो चौड़ाई है ना, अगर कम साइज़ है तो दस इंच होना चाहिए, हैवी साइज है तो ग्यारह से साढ़े ग्यारह ये चीज़ होनी चाहिए इस तरीके से नापने पर। तो अब हम क्या करेंगे, हमने जो आर्म होल नापा था ना वो साढ़े आठ था, तो इस तरीके से ना हमने साढ़े आठ नापना है। ये जो ऊपर वाली लाइन है यहाँ पे इस तरीके से इंची टेप रखेंगे और ये जो नीचे वाली लाइन है यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे। और यहाँ पर जैसे हमने साढ़े आठ kurti पे नापा था ना, पर यहाँ पे हाफ इंच कम करके लेना है आठ इंच, क्योंकि ये तिरछे में कटता है, इसमें गोलाई आती है, तिरछे में कटता है, तो आठ इंच भी आप लोगे तो ये अच्छी फिट बैठ जाएगी। मतलब उधर यहाँ पे जो स्लीव का राउंड है वो है साढ़े पाँच, मतलब पूरा गोलाई में था ग्यारह इंच, तो उसका आधा होता है साढ़े पाँच इंच। तो यहाँ पर मैं साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा लूँगी और डेढ़ इंच यहाँ पे हम मार्जिन रखेंगे। यहाँ के यहाँ पे भी मार्जिन ले लेते हैं, ये हमारे स्लीव का निशान है, ये मार्जिन का हो गया। इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिला लेंगे और यहाँ पे इस तरीके से तिरछा लें, ताकि जब हम ये जो हमने फोल्डिंग का लिया है ये फोल्ड करें तो यहाँ पे बराबर आए। अगर इस तरीके से काट देंगे तो ऊपर जब फोल्ड करोगे तो वो छोटा पड़ जाएगा। अब ये वाला जो आगे वाला निशान है ना, यहाँ से हमने गोलाई देनी है। यहाँ से ना इस तरीके से ये दो इंच पे एक निशान लगाएं और फिर अब यहाँ से इस तरीके से शेप देनी है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये हमारा हो गया बैक का निशान और ये थोड़ी सी हल्की ज़्यादा गोलाई, ये हो गया हमारा फ्रंट का निशान। तो चलिए इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे कट ज़रूर लगाएं। तो इस तरीके से दो पीस लेंगे हम और ऐसे करेंगे। एक बार फिर से कंफर्म कर लें कि जो दोनों अंदर है ना वो सीधा होना चाहिए, या दोनों अंदर उल्टा होना चाहिए, या दोनों अंदर सीधा होना चाहिए। उसके बाद ही आप ये फ्रंट काटें। तो फ्रेंड्स ये हो गई हमारी पूरी kurti की cutting और सिलाई वैसे ही करनी है, मैं बहुत बार बता भी चुकी हूँ जैसे हम करते हैं। आज का जो मेन टॉपिक था ना वो ये था कि प्रिंटेड वाले सूट को आप किस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.